इतिहास गवाह रहा है कि खुद के घर अपनों ने ही जलाए हैं और ये बात भारत पे भी आती है, क्योंकि चाहे हमारे देश का बंटवारा हो, दंगे हो, हमारे देश में ब्लास्ट हो, ये बात हमेशा देखने को मिली है। इस बात से कोई कभी नकार नहीं सका है कि देश में ही रहने वाले लोगों ने देश के ही जो नागरिक हैं उन्होंने हमारे देश को तोड़ने की कोशिश की है, या ये कहें कि हमारे देश को आज एक बर्बादी की कगार पर लाकर खड़ा कर दिया है। उसको समेटने और एक साथ फिर से जोड़ने का काम अगर मोदी गवर्नमेंट कर रही है तो उन लोगों को बड़ी मिर्ची लग रही है जो देश को कभी ना कभी एक साथ देखना ही नहीं चाहते थे। उन लोगों को इस बात से दिक्कत हो रही है कि कैसे उनके इतने प्रयासों के बाद, इतने एजेंडे चलाने के बाद भी देश बिखर नहीं रहा है, देश एकजुट होकर खड़ा हो गया है। बहुत से लोगों को ये बड़ी तकलीफ है कि कश्मीर से 370 कैसे हट गया है। ये वही लोग हैं जो कहते हैं कि कश्मीर का जो मुद्दा है वो सरदार पटेल की वजह से है। सरदार पटेल ने कभी कश्मीर का जो मुद्दा है उसको सॉल्व नहीं करने दिया, या बीजेपी पे भी ऐसे आरोप लगाए जा रहे हैं। पर सच्चाई तो ये है कि मुद्दा बनाने के पीछे अप्रत्यक्ष कांग्रेस सरकार का कहीं ना कहीं बड़ा हाथ है। कांग्रेस पार्टी 1885 में बनी थी और 1947 वो साल था जब देश आज़ाद हुआ था। ना तो तब बीजेपी थी, 1985 में जो है बीजेपी थी ही नहीं, और ना तो तब जब देश आज़ाद हुआ था। फिर ये कहना कहाँ तक सही है कि 370 में बीजेपी का हाथ है, क्या ये बात गलत नहीं है? रही बात सरदार पटेल के दोषी होने की, तो सरदार पटेल ने हैदराबाद जूनागढ़ की समस्याओं को हैंडल किया था जो आज भारत में है और विदाउट 370। और जवाहरलाल नेहरू जी ने कश्मीर को हैंडल किया था जो आज भी दो देशों के बीच दुश्मनी के बीच, दो बड़े देशों की दुश्मनी के बीच लटका हुआ है। तो कहना कितना गलत है और कितना सही और कौन जिम्मेदार है और कौन कितना पाक साफ है, ये आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं। पहले ही आपको हम ये क्लियर कर दें कि हम नेहरू जी के बारे में या किसी भी पार्टी के बारे में कोई भी गलत विचार देश के सामने ना तो रख रहे हैं ना रखना चाहते हैं। देश की जनता को गुमराह करना ना ही कभी हमारा मकसद रहा है और कभी भी नहीं रहेगा। पर एक बात है, इतिहास की भूलों से जो देश नहीं सीखता है उनका भविष्य अच्छा कभी नहीं होता है। इतिहास की भूलों की चर्चाएं हमेशा होती रहनी चाहिए और होती भी रहेंगी और जनता हमेशा सवाल पूछती रहेगी, क्योंकि कोई ना कोई गलती कहीं ना कहीं जरूर है कि इतने सालों बाद, इतने समय बाद आज भी देश की जनता कांग्रेस पार्टी से सवाल पूछती है। लेकिन जो लोग देश की जनता को गुमराह करने की कोशिश करते हैं, हम उनसे एक ही सवाल पूछना चाहेंगे कि जितने का सिलसिला अभी बाकी था और 1949 में एक तिहाई हिस्सा तब पाकिस्तान के कब्जे में अभी भी था और आपने सीज फायर क्यों कर दिया? इसका जवाब पूरा देश पूछता है। जिन लोगों को सीज फायर का मतलब नहीं पता है, हम उनको बता दें कि इसका मतलब होता है कि युद्ध के स्थायी या अस्थायी रूप से उसको बीच में ही रोक देना। अगर सीज फायर ना हुआ होता तो आज झगड़ा ही नहीं होता, अगर सीज फायर ना हुआ होता आज कश्मीर का मुद्दा नहीं होता, आज टेररिज्म भी नहीं होता, और अगर सीज फायर ना हुआ होता तो पैंतीस हजार जाने भी नहीं जाती। इसका मूल रूप कॉज वो सिर्फ सीज फायर है जो उस समय हुआ था। तब सरदार पटेल ने इसके लिए मना किया था और फिर भी हम गए। क्यों? इस सवाल का जो जवाब है वो किसी के पास भी नहीं है। हमारा चैनल पूरे देश से ये सवाल पूछता है कि क्या आप जो कह रहे हैं मोदी गवर्नमेंट के अगेंस्ट खड़े हैं वो सही है। यहाँ तीन बड़ी बातें हैं जिनका जवाब हम जानना चाहते हैं कि यूएन में हमें जाने की जरूरत क्यों पड़ी, जब महाराजा ने भारतीय संघ के साथ संधि करने के बाद भी भारत का अभिनय अंग था कश्मीर, तो हमें यूएन में जाने की जरूरत क्यों पड़ी, हम क्यों गए? क्या ये गलत नहीं है? ये गलती है। इससे भी खराब सिचुएशन जो है वो हैदराबाद में थी। कश्मीर में तो महाराजा ने संधि कर दी थी, हैदराबाद में निज़ाम साहब तो संधि करने के लिए तैयार ही नहीं थे, लेकिन फिर भी सरदार पटेल ने हैदराबाद और जूनागढ़ को मक्खन की तरह भारत के साथ जोड़ दिया। और अब बताते हैं कि किसने भारत को बनाने के लिए, अब आप खुद बताइए, काम किया है और किसने भारत को बिखेरने के लिए, तोड़ने के लिए, अलग करने के लिए काम किया है। ऐसा हम मानते हैं कि सरदार साहब अगर भारत के पहले प्रधानमंत्री होते तो कश्मीर समस्या होती ही नहीं, हिंदुस्तान के गांव की आज जो जद्दोजहद है वो कभी होती ही नहीं, चित्र अलग होते। ये हमारी सोच है, लेकिन ये बात गलत नहीं हो सकती कि सरदार पटेल ने 500 से ज्यादा रियासतों को जोड़कर भारत देश बनाया है। अगर कोई कश्मीरी महिला अगर किसी भारतीय से शादी करती है तो उसकी कश्मीरी नागरिकता को खत्म कर दिया जाता है। वहीं अगर वो किसी पाकिस्तानी से शादी करती है तो उसको नागरिकता उसकी बरकरार रहती है। इसके साथ ही जिससे वो शादी करती है उसको भी भारत की और कश्मीर की नागरिकता मिल जाती है। क्या ये एक्सेप्टेबल है? जिस देश में हम रह के सेक्युलरिज्म की बात करते हैं, एक से आठ कदम से कदम मिलाने की बात करते हैं, वहां ये कितना एक्सेप्टेबल है? क्या ये गलत बात नहीं है? क्या इस पर सवाल नहीं उठाना चाहिए? कश्मीर में रहने वाले कश्मीरी पंडितों के घर जला दिए जाते हैं, उन्हें उनके खुद के बनाए घर से ही बाहर निकाल दिया जाता है, ऐसा ना करने पर उनको मौत के घाट उतार दिया जाता है। क्या ये सब गलत नहीं है? अगर ये सब रोकने के लिए मोदी गवर्नमेंट काम कर रही है तो आप लोगों को बड़ी तकलीफ हो रही है। तो आप खुद ही सोचिए कि किसने देश को धर्म के नाम पर विभाजन करने के लिए या ये कहें कि शासन और लोकतंत्र के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश की है। 370 की छाया में तीन परिवारों ने जम्मू कश्मीर में इतने सालों तक लूटपाट मचाया। क्या मोदी गवर्नमेंट थी तब? क्या मोदी गवर्नमेंट ने ये सब किया? क्या बीजेपी की गलती है ये सब? कश्मीर के मुद्दे के लिए किसी समय की जरूरत नहीं थी, बल्कि जो जरूरत थी वो थी पॉलिटिकल पावर की। वोट बैंक की राजनीति से ऊपर उठकर देश के लिए फैसला करने के लिए दम चाहिए था और वो हिम्मत प्रधानमंत्री narendra modi में थी।
और है, इस बात को कभी नकारा नहीं जा सकता। हम ऐसा कभी नहीं कहते हैं कि श्री नेहरू ऐसा करना चाहते थे या उन्होंने ऐसा किया या जो भी उनकी बात रही होगी, अपने, अपनी सोच से उन्होंने सब कुछ अच्छा सोच कर ही किया होगा, लेकिन इतिहास को लिखा जाने के बाद जब इतिहास को पढ़ने बैठते हैं तो वो इतिहास की गलतियां जो हुई हैं उसको स्वीकारा जाना चाहिए और जिसकी वजह से गलतियां हुई हैं या जिसने ये कहें कि गलतियां की है उसको भी स्वीकारा जाना चाहिए। किसी की गलती को किसी के सर डालना ये कहीं की भी सही बात नहीं है। ऐसा हम और सब ये स्पष्ट मानते हैं कि जिसकी गलती है वो गलती है। हम देखते हैं, सुनते हैं ये सब कि modi आए तो इन्होंने देश को बांट दिया, modi गवर्नमेंट आई तो इन्होंने हिन्दू मुस्लिम की जो है वो बातें शुरू कर दी। हम ये सवाल पूछते हैं कि जब modi गवर्नमेंट आई तभी हिन्दू मुस्लिम की लड़ाई शुरू हुई, आज से ही हिन्दू मुस्लिम की लड़ाई शुरू हुई? क्या modi गवर्नमेंट आने के बाद लोगों ने हिन्दू मुस्लिम का बंटवारा कर दिया? अगर ऐसा है तो कभी भी धर्म के आधार पर देश का बंटवारा नहीं होता, कभी भी धर्म के आधार पर दो देश अलग-अलग नहीं कर दिए जाते। और जब देश का बंटवारा हुआ तब बीजेपी भी नहीं थी, ना ही modi गवर्नमेंट थी। हिन्दू मुस्लिम को भड़काने का काम पहले से ही कुछ लोगों ने शुरू कर दिया था। और जो देश में हम ये नहीं कहते कि शासन किया है, बल्कि हम ये कहते हैं कि उन्होंने देश में रहकर राज किया है। उन्होंने किया ताकि देश बिखर सके, ताकि देश टूट सके और फिर धर्म के आधार पर देश का बंटवारा किया जाए, और उन्होंने किया भी। जनता ये सवाल पूछना चाहती है कि अगर modi गवर्नमेंट को इतना ही देश के मुसलमानों से दिक्कत होती तो क्या कभी वो तीन तलाक का जो मसला है उसको हल करते? राम मंदिर के फैसले के बाद पांच एकड़ जमीन क्या वो मुसलमानों को देते? नहीं देते, अगर उनको देश के मुसलमानों से इतनी तकलीफ होती तो। और आप कहते हैं कि modi ने लोगों को हिन्दू मुस्लिम के आधार पर बांट दिया। अरे जो ऐसा सोचते हैं वो जाकर एक बार इतिहास पढ़ लीजिए, अपने इतिहास को खंगालिए कि किसने हमारे देश को लूटा है, किसने हिन्दू महिलाओं को उठाकर उनके साथ बलात्कार किए हैं, किसने हमारे देश पर राज किया है और किसने खून बहाया है हमारे देश की मिट्टी के लिए, हमारे लिए, ताकि हम एक स्वतंत्र भारत में इज्जत के साथ रह सकें। हमारी रक्षा के लिए किसने काम किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुस्लिम कम्युनिटी का जो इस्लाम कहता है वो ये है कि 2050 तक क्रिश्चियन कम्युनिटी को बहुत पीछे छोड़कर दुनिया का सबसे बड़ा धर्म जो है वो इस्लाम धर्म बनने वाला है। इसकी सबसे ज़्यादा आबादी हमारे भारत देश में रहती है। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में हिंदुओं की कितनी संख्या है? मैं आपको बताती हूँ, पाकिस्तान में केवल हिंदुओं की संख्या दो से तीन प्रतिशत है और आज भी हमारे देश का मुसलमान हमारे भारत में बराबरी के दर्जे से जीता है, उसके साथ कोई भी धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाता। लोग कहते हैं कि C A A N R C के चलते मुसलमानों को देश से निकाल दिया जाएगा। लोग कहते हैं कि भारत के बाहर के जो लोग हैं उन्हें देश में बुलाकर देश की नागरिकता दी जाएगी।
अरे मेरे दोस्तों, मेरी जनता, माननीय प्रधानमंत्री, गृह मंत्री कितने बार अपने भाषणों में कह चुके हैं कि एनआरसी हमारे देश के मुसलमानों के लिए नहीं है, हमारे देश से किसी को बाहर नहीं निकाला जाएगा, किसी की भी जो नागरिकता है नहीं ली जाएगी, ये सिर्फ आतंकवादियों और घुसपैठियों को निकालने के लिए है। खैर ये एक बहुत ही अलग बात है क्योंकि अभी तक इसका ड्राफ्ट भी तैयार नहीं किया गया है। अगर इसका ड्राफ्ट भी अभी तक तैयार होके सामने नहीं आया है तो भाई दंगे क्यों? ड्राफ्ट भी अगर तैयार नहीं हुआ है तो लड़ाई झगड़े क्यों? ड्राफ्ट भी अगर तैयार नहीं हुआ है तो देश की सरकार की आलोचनाएं क्यों? और अगर ड्राफ्ट भी अभी तैयार नहीं हुआ है तो इन नामों पर लोगों को जलाना मारना कहाँ तक सही है? क्या आपको नहीं लगता कि ये सब सवाल आपको अपने आप से पूछने चाहिए? दूसरी बात, हमारे माननीय गृह मंत्री कितनी बार बोल चुके हैं कि हम पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से नॉन मुस्लिम इसलिए लेकर आ रहे हैं क्योंकि ये तीनों इस्लामिक कंट्रीज हैं, वहाँ मुसलमानों के साथ कोई भी धर्म के आधार पर उनको प्रताड़ित नहीं किया जाएगा या वो प्रताड़ना नहीं झेलते होंगे, और हम लोग उन्हें लेकर आ रहे हैं जिन्होंने इन तीनों देशों में धर्म के आधार पर तकलीफें झेली हैं। जब ये केवल सिर्फ समझ की बात है तो इतने दंगे क्यों हो रहे हैं? जब ये केवल सिर्फ इतने समझ की बात है तो लोगों की हत्याएं क्यों हो रही हैं? क्या आपको नहीं लगता ये देश को तोड़ने का काम है और जो लोग ये काम कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं देशद्रोही हैं? हमेशा ऐसी सरकार आई और गई जिनके पास इतनी हिम्मत नहीं थी कि राम मंदिर का फैसला कर सके, caa कानून लागू कर सके, तीन तलाक पर रोक लगा सके और सबसे बड़ा कश्मीरी मुद्दा संभाल सके। और ये सारी चीजें कहीं ना कहीं देश को तोड़ती हैं, देश को खंडित करती हैं और इन मुद्दों को संभाला तो सिर्फ बीजेपी ने और इन मुद्दों को बरकरार रख के जो आगे बढ़ाया है सिर्फ मोदी गवर्नमेंट ने। तो आज देश के ठेकेदारों को इन बात से तकलीफ हो रही है कि आखिर देश जो है वो बिगड़ नहीं रहा है, कि देश आगे बढ़ कैसे रहा है। अगर लोगों को देश से प्यार है तो दिखाते क्यों नहीं है वो लोग? सिर्फ कहने से ये बात सिद्ध नहीं होती है कि आप देश से प्यार करते हैं। भारत माता की जय बोलने में आपको बड़ी तकलीफ है, जय श्री राम कहने में आपको बड़ी तकलीफ है। जो कन्हैया कुमार लोकतंत्र को बचाने की बात करते हैं उनसे राष्ट्रगान तक सही से पढ़ा नहीं जाता। इन सवालों का जवाब आप खुद से पूछिए कि अगर भारत में ही रहते हैं, यहाँ के देशवासी हैं, तो हिंदुस्तानी हैं, तो खुद को हिंदुस्तानी कहने में कैसी शर्म, खुद को हिंदुस्तानी बताने में कैसी परेशानी है आपको? अटल जी ने हमेशा कहा
सत्ता का खेल तो चलेगा, सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेगी बिगड़ेंगी, मगर ये देश रहना चाहिए, इस देश का लोकतंत्र अमर रहना चाहिए।
कि सत्ता का खेल तो चलता रहेगा, सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेंगी बिगड़ेंगी, मगर ये देश रहना चाहिए, इस देश का लोकतंत्र अमर रहना चाहिए। और वहीं आज की सरकार बखूबी जो है उसको निभा रही है। तो लोगों को तकलीफ है कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों परेशानी खड़ी हो रही है लोगों को। इसे देश के नागरिकों को क्या वो देशद्रोही नहीं है जो इस देश में रहकर ही भारत को तोड़ने की कोशिश करते हैं, भारत में रहकर ही भारत के बंटवारे की कोशिश करते हैं?
अच्छा, इसके बाद भी बहुत लोगों को ये तकलीफ है कि modi साहब इन समस्याओं का समाधान क्यों कर रहे हैं। लोगों को तकलीफ है कि भाई modi को इन समस्याओं से बाहर निकलकर गरीबी और पढ़ाई जैसी समस्याओं का समाधान करना चाहिए, और उनको तकलीफें हो रही हैं कि भाई modi गवर्नमेंट ये कर रहे हैं। तो भाई हम आपको यही कह देना चाहते हैं कि जो मुद्दे, जो तकलीफें भारत को इतने साल से खोखली करती आ रही हैं, तो पहले उनको सुलझाया जाना चाहिए या आपकी तकलीफें हल करनी चाहिए। हमने इतने साल कांग्रेस को दिए हैं तो क्या थोड़ा सा वक्त हम बीजेपी को नहीं दे सकते? या उन लोगों को तकलीफें हैं कि भाई अगर ये देश जुड़ गया और आगे बढ़ गया तो जिन लोगों की दुकानें जो खुली हुई हैं, जो धर्म के आधार पर देश को बेच रहे हैं, उनकी दुकानें बंद हो जाएंगी। क्या विदेशों में जाकर अपने देश के लिए उन्हें एकजुट करना, क्या देश के इतिहास में हुई गलतियों को सही करना, देश को आगे बढ़ाने के ले जाना, क्या इससे देश की बर्बादी हो रही है? ये तकलीफ है आपको? इसका सवाल आप खुद से पूछिए, अपने आप से पूछिए, कहाँ क्या सही है या क्या गलत। देश आज संकटों से घिरा हुआ है और ये संकट ना तो बीजेपी की देन है, ना ही modi गवर्नमेंट की देन है। ये सवाल आपको खुद से पूछना चाहिए और सबसे पहले हर भारतीय नागरिक को खुद से ये सवाल पूछना चाहिए कि क्या सच में modi गवर्नमेंट या फिर बीजेपी की गलती है। बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत से ऐसे पत्रकार हैं, news चैनल्स हैं, वेब पोर्टल्स हैं जो ये कहते हैं कि पत्रकारिता को modi गवर्नमेंट ने खरीद लिया है, पत्रकारिता modi गवर्नमेंट के लिए बिक गई है, modi गवर्नमेंट देश के सारे पत्रकारों को खरीद कर अपने लिए चला रहे हैं। हम उनसे कहना चाहेंगे कि देश के हित के लिए एक बार आप सोचना शुरू कर दीजिए, आप खुद modi के सपोर्टर हो जाएंगे, आप खुद modi गवर्नमेंट की जो लहर है उसमें बैठ जाएंगे। एक पत्रकार हैं मिस्टर रवीश कुमार, एनडीटीवी पर बैठ के अपनी पत्रकारिता करते हैं। उनका कहना यह है कि हम भीड़ का हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं। हमारा चैनल कैसा है कि भाई भविष्य में जब यूट्यूब की दुनिया में कभी ढूंढना पड़े तो लोगों को याद रहे कि एक चैनल ऐसा भी था जो भीड़ का हिस्सा नहीं था।
और जिस तरह से काम चल रहा है पिछले पाँच साल में, आज न कल कोई दस साल बाद जब यूट्यूब के तहखाने में जाकर ढूंढेगा कि ये लोग क्या कर रहे थे, तब पता चलेगा कि कोई एनडीटीवी भी था जो भीड़ नहीं बन रहा था।
तो मान्यवर, हम आपसे यही कहना चाहते हैं कि केवल इतनी सी बात है कि अगर 10 लोग किसी का समर्थन कर रहे हैं और केवल और केवल आप नहीं कर रहे हैं तो वो 10 लोग मूर्ख नहीं हैं। कहीं ना कहीं आप ही, आपकी जो बातें हैं, ये जो बातें हैं ये आपकी समझ से बाहर हैं, आप इनको समझ नहीं पा रहे हैं। आप सही कहते हैं कि लोगों को आपका चैनल जो है वो यूट्यूब पर ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी ऐसा चैनल देखना पसंद नहीं करेगा जो लोगों को गुमराह करता है, देश की सरकार के खिलाफ भड़काता है। उस चैनल को कोई ढूंढने की कोशिश नहीं करेगा जो चैनल आप चला रहे हैं, जहां बैठ के आप पत्रकारिता कर रहे हैं। एक ऐसा भी चैनल था जो सही बातों को भी गलत तरीके से सामने रखता था, कोई ऐसा चैनल देखना क्यों पसंद करेगा? अब जब हमारा चैनल भी सरकार के साथ चलने की कोशिश करता है या मोदी गवर्नमेंट के बारे में अच्छा बोलने की कोशिश करता है, तो लोग हमें कहते हैं कि हम मोदी गवर्नमेंट के लिए बिक गए हैं। लोग हमें मोदी गोदी गवर्नमेंट जैसे शब्दों से हम लोगों को बुलाते हैं। तो हम आपको बता दें, ना ही हमें ऐसा करने के लिए पैसे मिलते हैं और ना ही हम बिके हुए हैं भारत सरकार से, ना ही हम किसी से भी। हम तो सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि जो देश के हित के लिए काम कर रहा है, जो देश के अच्छे कार्यों के लिए काम कर रहा है, हम उनका समर्थन करते हैं। और यदि आपको इससे आपत्ति है तो जनाब इसमें से ना तो हमारे चैनल की गलती है और ना ही उन सभी तमाम चैनलों की जो मोदी गवर्नमेंट के सपोर्ट में काम करते हैं, बल्कि कहीं ना कहीं आपकी सोच ही गलत है जो आप हमारे देश की तरक्की से जलते हैं। आप कभी नहीं चाहते हैं कि हमारा देश आगे बढ़े। और अगर आपको ये बातें समझ में नहीं आ रही हैं, आपकी समझ से परे हैं ये बातें, तो आप हमारे इस वीडियो को तीन से चार बार ज़रूर देखिएगा। मैं यकीन दिलाती हूँ कि आपकी जो तरफ आती हुई गलत हवा है वो सही तरफ मुड़ जाएगी। भारत के न्यूज़ चैनल्स, वेब पोर्टल्स, पत्रकार अपनी मर्जी से खुलकर काम करते हैं। उन्होंने कभी भी इमरजेंसी की तरह, हम ये कहेंगे कि मोदी गवर्नमेंट ने कभी भी इमरजेंसी की तरह मीडिया पर ताला लगाकर कभी नहीं रखा जिस तरह इमरजेंसी के टाइम पे रखा गया था। और इसके साथ ही कुछ चैनल्स ऐसे हैं जैसे NDTV, IBN, the Quint, the Wire, जो अपनी पत्रकारिता स्वतंत्रता का गलत इस्तेमाल करते हैं। और ये कहने में हमें कोई आपत्ति नहीं है, हम अपने आप को गलत नहीं समझते हैं, क्योंकि जो सच है वो सच है, जो गलत है वो गलत है। हम अपनी बातें खुलकर, सच्चाई को खुलकर हम आपके सामने ये रखने की कोशिश करते हैं। खैर, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो और हमसे कोई भी शिकायत हो या हमारे बारे में कोई भी अच्छी बातें करनी हो, आप कमेंट सेक्शंस में ज़रूर कर सकते हैं। इसके साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, हम वहाँ भी आपकी बातों को सुनेंगे। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और जाते जाते मोदी गवर्नमेंट और भारत की सरकार के लिए एक लाइक और शेयर तो ज़रूर बनता है।